माई डियर स्टुडेंट तो ध्यान से देखेगा कि आज का वीडियो जो हम बना रहे हैं गुननखंड निकालने का जो सिखाने के लिए जो वीडियो बना रहे हैं निश्चित तोर पे मैं कहता हूँ पूरे गरांटी के साथ कि कोई साभी गुननखंड जो है आप बहुत अराम से बना लिजिएगा कमजोर से कमजोर विदार्थी भी जो है अराम से कोस्टन को बना लेगा गुननखंड इजी तरीके से कर लेगा लेकिन कब जब उसको सही कॉंसेप्ट मालूम होगा तब इसके लिए पूरा डीटेल फूल ओप्रेशन करेंगे गुननखंड का और इसके बाद कोई साभी कोस्टन को आप आराम से बना सकते हैं तो देखे हम एक कोस्टन लिए है पहला है 2x square पलस 5x पलस 3 2x square पलस 5x पलस 3 देखे इसके ध्यान से इसमें कि सबका साइन इसमें पलस है इसमें सब क्या है पलस जबकि एक और कोस्टन लिए है इसमें देखे यहाँ पे माइनस है यहाँ भी माइनस हो सकता है लेकिन पलस बला बहुत आसान होता है तो पहले पलस बला समझते हैं फिर हम माइनस बला भी समझेगे तो अब ध्यान से सुनिएगा, कि सबसे पहले आपको क्या करना है, तो सबसे पहले जो इक कातबला होता है, यह side में लिखा हुआ है, 2x² और इधर side में जो इतीन है, इस दोनों को आपस में multiply कर लेना है, गुना कर लेना है, ठीक है न, यह middle term जो है यह 5x मध्यपद, इसको portion हो, कात बला जो है, दोनों side बला इसको गुना करना है, ठीक है न, गुना कैसे करना है, तो देखिए हम बता रहे हैं, प्रध्यान से देखिए, जैसे यहाँ पर है 2x² कात में है न, और गुने में यह बला है पलस्तीन, तो इसको गुना करेंगे तो हो जागा 6x², ठीक है यह 6x² जो यह दोनों कात बला को गुना करके आया, इसको आपको mind में यहीं पर इसको रखना है, और यहाँ पर देखिए x² का लबा अंक क्या है, यह 6 है, ठीक है न, यह 6 है तो 6 को क्या करेंगे, गुनन खंड कर लेंगे इस तरीके से, देखिए तो दूसरे भाग लगेग अब ध्यान से देखिए, अब main role शुरू होता ही, तो जानगे कि गुना करके रखना है, उसका गुनन खंड कर लेना है, यह middle term जो है न, मध्य पद 5x, ध्यान से सुनिएगा, बस इसी को न, आपको दो पद में जो है, ब्रेक करना है, तुरना है, ध्यान से समझना, यह 5x को दो पद में ब्रेक करना है, तुरना है, शर्थ क्या है, कि अगर यह 5x को दो पद में तोरेंगे, तो फिर सो जोड़ेंगे, तो वही होगा 5x, लेकिन यदि गुना किये, तो यह आना चाहिए, 6x स्क्वाइर, यह वाला आना चाहिए, ध्यान से देखिएगा, यह आना चाह और जोर के 5X आना चाहिए ठीक है ना यहीं 5X को दो पड में ब्रेक करना है और इसको इसको कुछ करना नहीं है तो भाई कैसे जानेंगे कोन ऐसा नंबर है जिसको गुना करे तो 6 आ जाए लेकिन जोड़े ता 5 आ जाए इसके लिए नंबर का गुनन खंड कर लेना तो देखे दो और तीन को यदि गुना करते हैं तो क्या आ जाएगा दिखे दो ती आई 6 लेकिन अगर दो और तीन को आप जोड़ते हैं तो क्या आ जाएगा पांच है ना तो यहीं आपका इसमें कंडिशन था ध्यान से दिखेगा तो इसको कुछ करना नहीं है कात बला को आपको चेक्स हो जाएगा और यह आपका थिरी का थिरी रहा गया कोई डाउट बिल्कुल डाउट नहीं इसी तरीके से आपको यह मिटल टर्म जो है न मद्देपद इसको ब्रेक कर देना है जबकि इसको कुछ करना नहीं है ब्रेक कैसे करना है बता दिए और देखे ध्यान से कि 2 2x स्क्वाइर को थिखा न आप जो है गुनन खंड कर दिजिए तो इसको 2x स्क्वाइर को लिख सकते है 2 गुने x और गुने x 2x से स्क्वाइर को 2x को गुना करेंगे x तो 2x आप 2x से करेंगे 2x स्क्वाइर आप पलस है यहाँ पे तो पलस दिजिए तिरी x को लिख सकते ह को दिक्कत नहीं, फिर पलस है तो पलस कीजिए, फिर यहाँ पर क्या है, दो एक्स इसको लिख सकते हैं, दो गुने एक्स, यह तीन का तीन, पूरा गुनन खंड कर दिये, डिटेल में, ठीक है न, अगर आप समझ जाएंगे, तो यह करने की जरूरत नहीं है, यह भी ध्यान स दोने में आपको common देखना है कि common क्या रहा है, दोने में common क्या रहा है, तो देखी इसमें, इसमें भी x है और इसमें भी x है, दोनों में मिल रहा है न, इस दोनों में x मिल रहा है, इसके अलाबाई धर दू है, धर तीन है, कुछ नहीं मिल रहा है, इसमें से only x common कर लेंगे, x क्या कर लेंगे common तो यहां से जब x common कर दिये तो यहां 2 बच गया और ऐक x बच गया तो 2 गुन X यानि कि यहां पर क्या बच गया है 2X आप इस मिन से थे x हम common ले दुके थे तो यहां पर cable क्या बच गया है 3 तो यहां पर लिख देंगे cable 3 ठीक है अब इस दोनों में दखिये कि क्या common होगा भाई, यहां तो x भी नहीं है, न 3 है, कुछ भी common नहीं है, तो ध्यान देना student, जब कुछ भी common नहीं हो, तो दुनिया का हर number का common, गुनन खंड जो है common number 1 होता है, तो 1 common लेना है, एक बार फिर से repeat करा हो, जो कुछ भी common नहीं, तो 1 common लेना है, 1 common लेने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, जैसो का तैसो, तो यहां पे हो जाएगा 2x, और यहां पे 3 का 3 हो जाएगा, ठीक है, तो अगर आप चाहे तो यह line को आप जो है, छोर भी सकते हैं, यह वाला line को, यह आपको exam में बनाने की जरूरत नहीं है, आपको हम सम common ले लिए, यहां 6 common चला गया, तो 2x आइस में 6 गया, तो 3, यहां देखे 2x plus 3 है, दोनों में कुछ भी common नहीं है, तो क्या लेना है, 1 common लेंगे, तो यह 100 का 300, ध्यान देना है आपको कि यह वाला और यह वाला हर question में same आना चाहिए, जैसे यहां 2x plus 3 है, तो यहां 2x plus 3 होन चाहिए, यहां minus का भी, यहां sin का भी अंतर होना नहीं चाहिए, अगर यह दोनों same नहीं आ रहा है, तो समझ जाना कि आपका गुनन खंड कहीं न कहीं गलत है, तो अब क्या करना है, कि जो दोनों same है उसको लिख देजी, तो दोनों same कुन है, 2x plus 3, और यह जो इधर x है, इ यहीं आ जागा, clear है, ठीक है, अब एक कुशन और देखी कि minus वाला कैसे वालेगा, फिर से क्या करेंगे, कि यह कात वाला जो है न, यह वाला और यह वाला इसको गुना कर लेंगी, है न, जैसे देखे हम यहां पे करके बताते हैं, यहां पे 6x square है, गुने में है minus 3, तो recording break करेंगे, किसके, 18x square के, अब इसमें से x square minus को थोड़ा दिर के लिए भूल दाएगे, केबल यहां से अंक ले लिए 18, 18 का गुनन खंड किजिए, तो एक के दूसरे लगेगा 9, तीन से 3, हाना, तो अब आपको ध्यान देना है कि हमको break करके कितना लाना है, इसमें break करके ल लाना है, पॉलस का 7x, अग गुना करके लाना है, माइनस 18x square यहां पे है न, गुना करके लाना है, यह माइनस 18x square और जोर करके या घटा करके आपको पॉलस का 7x, जो middle term में है न, इसी को दो पार्ट में break करते हैं, तो फिर से हम दो ऐसा नमबर ढूटेंगे, जिसको अगर इंटू करे, यानि गुना करे, तो 18, गाटा दे, उस दोनों नमबर को, तो 7 आना चाहिए, तो कौन कौन नमबर होगा, तो इससे नमबर बनाईए, तो इसका जो गुनान खंड आया है, दो गुने, तीन गुने, तीन गुने, तीन इससे नमबर बनाईए, तीन गुने, ती 2 आप minus करते हैं तो हो गया 7 यही condition था ना कि 2 ऐसा number बताए जिसको गुना करेंगे तो 18 आप minus करेंगे तो होना चाहिए 7 तो यही है 9 और 2 ठीक है तो अब क्या करना है इसको कुछ करना नहीं है इसे कुछ करना नहीं है यहाँ पर लिख देंगे 6x square दोनों कातबला को कुछ नहीं करना है और 7x को हम क्या बोले पलस का लिखेंगे 9x और minus का 2x ध्यान दिजेगा बहुत बच्चा यहाँ पर इसमें minus कर देते हैं तो आपको ही ध्यान देना है कि यहाँ लाना क्या है पलस 7x तब पलस 9x में से minus 2x करेंगे तब ना पलस का से बेनेक्स आएगा इसलिए sign का भी ध्यान रखना है और यह minus 3 का minus 3 देखें दोनों कातबला को कुछ नहीं किया है 3 का 3 है 6x से स्क्वार का 4x से स्क्वार है कि बल जो मध्य पधन इसको हम break कर दिए हैं अब इसको common लेना है देटेल में हम बता देते हैं 6x से स्क्वार को क्या लिख सकते हैं तो लिख सकते हैं 2 गुने 3 गुने x गुने x 2 ती आई 6 6 को x से तो 6x आ x को करेंगे 6x से तो 6x से स्क्वार आ 9x को क्या लिख सकते हैं तो 3 गुने 3 गुने x 3 ती आई 9 आ x को करे x हम बोले थे यह लाइन आपको करना भी है या नहीं भी करना है यानि इसमें इस दोनों में common क्या आ रहा है यानि यहां से यहां तक में common क्या आ रहा है ध्यान से देखेगा तो देखिए इधर तीन है तो इधर भी देखिए यह वाला तीन और इधर भी एक तीन है और एकस यहां से 3 और x common कर दिये तो क्या बच रहा है यहां पे आपका 3 बच रहा है गुना करके भी चेक करके आपको देख लेना है जैसे कि 2 ti 6 x square और 3 ti 9 x अब इस दोनों में क्या common आ रहा है तो यहां कुछ भी common नहीं आ रहा है पहले बताए थे लेकिन यहां पे क्या है माइनस उससा में वहां माइनस नहीं था तो हम माइनस 1 common लेंगे कुछ भी common नहीं है तो क्या लेना एश्ट्वेंट्स 1 लेना है लेकिन यहां माइनस है तो माइनस लेकिन जैसे ही माइनस common लेंगे तो sign बदल जाएगा यह minus 2x है तो हो जागा plus का 2x और यह minus 3 है तो हो जागा plus का 3 देखिए दोनों सेम आ गया 2x plus 3 और 2x plus 3 बुले थे न यह सेम आना ही है तो यह जो दोनों सेम है उसको लिख देजिए 2x आप plus का लिख देंगे 3 है न और इधर में 3x minus का 1 यही आपका हो गया गुनन खंड ठीक है न तो आराम से इस तरीके से जो है आप गुनन खंड जो है निकाल सकते है ठीक है students फिर मिलते है नेक्स्ट वीडियो में नए है तो चैनल को सस्क्राइब जरूर कर ले